हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के लाई हूं बादाम मिल्क शेक की रेसिपी। तो इस गर्मी में अगर आपको कुछ अच्छा, कुछ हेल्दी और कुछ ठंडा पीने का मन करे तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैं मिल्क शेक बनाने के लिए सबसे पहले रखी हूँ गैस पे एक पैन और पैन में हम डालेंगे दूध। तो मैं यहाँ पे एक लीटर दूध ली हूँ। आपको जितना मिल्क शेक बनाना हो उस हिसाब से दूध की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मिल्क शेक गाय के दूध से बना रही हूँ। अगर आपके पास पैकेट वाली फुल फैट क्रीम वाली दूध हो तो आप उससे बनाएं। उससे बहुत ही ज़्यादा आसान होता है बनाना, क्योंकि हमें उसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना होता है। और ये देखिए दूध में अच्छा सा उबाल आने लगा है। तो अब हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे और इसे हम थोड़ा सा गाढ़ा होने देंगे। और जब तक हमारा दूध गाढ़ा हो रहा है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। मैं यहाँ पे ली हूँ बादाम और ये 25 से 30 बादाम होंगे जिसे मैं दो से तीन घंटे पहले ही भिगो के रख दी थी। बादाम जब अच्छे से फूल गए थे तो मैं उनका छिलका निकाल ली हूँ और अब हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। तो ग्राइंड करने के लिए सबसे पहले हमें एक मिक्सर जार ले लेना है और जार में हम सारे बादाम को डाल देंगे और बादाम के साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध। इससे बादाम पीसने में आसानी होती है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ इलायची। अगर आपके पास इलायची का पाउडर हो तो आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए। मेरे पास पाउडर नहीं थे तो मैं यहाँ पे बादाम के साथ ही इलायची को पीस दे रही हूँ। तो हमें इसका छिलका निकाल के उसके दाने डाल देने हैं और अब हम इसका ढक्कन बंद करके अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए बादाम हमारा पिस गया है। तो हम, हमें यहाँ पे बादाम का एकदम फाइन सा पेस्ट नहीं बनाना है, मैं इसे थोड़ा सा दरदरा ही रखी हूँ। और चलिए अब हम बादाम को साइड में रखेंगे और अब हम दूसरी तैयारी करेंगे। अब मैं यहाँ पे ली हूँ एक बाउल और इसमें हम एक कस्टर्ड का घोल तैयार करेंगे। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले रही हूँ। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर ना हो तो आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं और अगर वो भी ना हो तो आप इन दोनों के बिना भी बादाम मिल्क शेक बना सकते हैं। इससे क्या है, दूध अच्छे से जल्दी से गाढ़ा हो जाता है और साथ साथ टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से घोले ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें। और ये देखिए कस्टर्ड पाउडर अच्छे से घुल गया है। तो चलिए अब हम दूध को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए दूध को भी लगभग गाढ़ा होते हुए लगभग छः से सात मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें बादाम का पेस्ट डाल देंगे जो कि अभी हम पीस करके तैयार करें हैं। और बादाम को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि बादाम हमारा अच्छे से पक जाए और साथ साथ बादाम का अच्छा सा फ्लेवर दूध में आ जाए। तो चलिए अब हम दूध को चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। दूध को पकते हुए लगभग फिर से चार से पाँच मिनट हो गए हैं और दूध हमारा थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है, क्योंकि जब आप इसमें बादाम का पेस्ट डालेंगे तो दूध गाढ़ा हो जाता है और दूध हम पहले से भी गाढ़ा करके रखे थे। तो चलिए अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हम कस्टर्ड का घोल तैयार करके रखे हैं उसे ऐड करेंगे। जब भी आप कस्टर्ड का घोल ऐड करें तो उसे एक बार ना फिर से इस तरह से मिक्स कर लें, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर जो है वो दूध में नीचे जाके बैठ जाता है। तो आप उसे दूध में डालने से पहले अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब हम कस्टर्ड घोल को डाल देंगे दूध में और जैसे ही आप इसे दूध में डालें उसके बाद तुरंत से ही आपको चला लेना है, क्योंकि जैसे ही आप कस्टर्ड पाउडर का घोल इसमें ऐड करेंगे दूध में, दूध एकदम से गाढ़ा होने लगता है।
तो चिपके ना, इसलिए आप इसे फटाफट से चला लें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ केसर वाला दूध और इसे मैं आधे घंटे पहले ही दूध में डाल के रख दी थी केसर को। तो केसर का बहुत अच्छा सा कलर आ गया है और साथ ही साथ अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आपको जितना मीठा पसंद हो उस हिसाब से चीनी की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम फिर से इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि हमारा कस्टर्ड पाउडर अच्छे से पक जाए और चीनी भी अच्छे से पक जाए। तो चलिए अब हम इसे एक से दो मिनट के लिए पकाएँगे और इसे लगातार हमें चलाते रहना, बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि अभी हम इसमें कस्टर्ड ऐड किए हैं तो उसके बाद दूध बहुत ही जल्दी से गाढ़ा होता है। तो आप ध्यान रखें ताकि दूध चिपके ना। और ये देखिए इसे पकते हुए लगभग एक से डेढ़ मिनट हो गए हैं और दूध हमारा गाढ़ा होने लगा है, आप लोग देख सकते हैं। तो हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकाएँगे। और ये देखिए कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद भी इसे पकते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं और हमारा मिल्क शेक बन के तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। अगर आपको मिल्क शेक जल्दी से ठंडा करना हो तो आप फ़ैन के नीचे इसे रख दें ताकि मिल्क शेक जल्दी से ठंडा हो जाए। आप इसे बीच बीच में चलाते रहें कलछी से ताकि इसके ऊपर से मलाई न जमे। और ये देखिए हमारा मिल्क शेक ठंडा हो गया है। मैं पैन के साथ ही इसे फ्रिज में पाँच से दस मिनट के लिए रख दी थी। पहले आप फ़ैन के नीचे ठंडा कर लें, उसके बाद इसे फ्रीज में रख दें। तो चलिए अब हम इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंडा पसंद हो मिल्क शेक तो आप इसे पहले पंखे के नीचे ठंडा करें, उसके बाद एक से दो घंटे के लिए फ्रीज़ में रख दें ताकि ये एकदम अच्छे से ठंडा हो जाए। और इस तरह से ग्लास में निकालने के बाद अब हम इसके ऊपर से थोड़े से बारीक कटे हुए काजू और पिस्ता डाल देंगे। और साथ ही में मैं इसमें थोड़ा सा केसर भी डाली हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप केसर स्किप कर सकते हैं, लेकिन फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और लुक भी बहुत अच्छा आता है। आप लोग देख सकते हैं बादाम मिल्क शेक जो है वो कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। तो अगर आप लोग को बादाम मिल्क शेक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और ये लीजिए हमारा टेस्टी हेल्दी मिल्क शेक बन के तैयार हो गया है। तो अभी तक आप लोगों ने इस रेसिपी को ट्राई नहीं किया होगा तो ज़रूर से ट्राई करें अपने घर में। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ रहे हों तो उनके लिए ज़रूर बनाएं, उन्हें बहुत पसंद आएगी। तो चलिए हम फिर मिलेंगे इसी तरह से एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।